नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ Onion kadhi. तो ये pyaj ki kadhi बहुत ही लाजवाब बनती है और 10 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। इसके लिए मैंने लिया है दही और ये दही खट्टी दही है और इसी के साथ मैंने ले लिया है बेसन वन टेबल स्पून। मैं ये कढ़ी टोटल चार लोगों के लिए बना रही हूँ, उस हिसाब से मैंने मेज़रमेंट रखा है। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो बेसन और दही थोड़ा सा बढ़ा दें। तो यहाँ पे देखिए बेसन दही डालने के बाद मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी, एक बार बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालने के बाद मैं इस तरीके से अच्छे से मिला लूँगी ताकि जो बेसन है और दही है उसमें कोई भी लम्स या गुठली ना बने। तो ये देखिए अच्छे से हमने मिला लिया है इसे। इस तरीके से चलाते हुए आप इसके जगह पे चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत बढ़िया से फेंट सकते हैं इसे। तो यहाँ पे मिक्स करने के बाद हम डालेंगे थोड़ा सा और पानी, क्योंकि हमारा जो बेसन है कढ़ी में जाके ठीक हो जाता है, तो आपको कढ़ी के लिए थोड़ा बेसन लें और पानी थोड़ा ज़्यादा लें। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे बाउल जो है मिक्सिंग बाउल उसे अच्छे से भर दिया है पानी से। तो ये देखिए बहुत ही पतला जो घोल है हमारा कढ़ी का वो तैयार हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी हल्दी। जब आप हल्दी इस टाइम पे कढ़ी में डाल देते हो तो जब हम कढ़ी को पकाते हैं तो हल्दी भी बहुत अच्छे से पक जाती है। इसी के साथ मैंने नमक भी डाल दिया है और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से घोल लेंगे और ये हमारा कढ़ी का घोल बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। अभी इसे एक साइड में रख देंगे और यहाँ पे मैंने रख ली है कढ़ाई। जब आप कढ़ी बनाएं तो कढ़ाई थोड़ा मोटे तले की लें। इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है टू टी स्पून ऑयल। उसके बाद हम डाल देंगे जीरा ऑयल के गर्म होते ही, और अब मैं डाल दूंगी राई। और कढ़ी में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो जाएगी अब हींग। हींग आप कढ़ी में ज़रूर डालें क्योंकि बेसन होता है और हींग से बहुत ही आसानी से पच जाता है और बहुत अच्छा स्वाद भी आता है। इसके बाद मैंने चार से पाँच Curry leaves डाले हैं, हरी मिर्च डाली है। तो यहाँ पे देखिए हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से बीच में से कट कर लिया था और इसे डाल के बस थोड़ी देर तक ही हमें भून लेना है। तो देखिए यहाँ पे हरी मिर्च भी भुन चुकी है, तो मैं डाल रही हूँ प्याज। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है। प्याज को आप देख रहे होंगे दो बड़े साइज़ की प्याज ली और इस तरीके से लंबे स्लाइसों में कट कर लिया है। तो ये देखिए प्याज डालने के बाद हमें प्याज का कलर वगैरह चेंज नहीं करना है, बस इसी तरीके से प्याज को भूनते रहना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारा प्याज है वो हल्का सा सॉफ्ट होने लगा है, यानी भुन चुका है। तो अब क्या करेंगे कि अब इसमें डालेंगे जो हमने बेसन का घोल बना के रखा था उसे। तो घोल को एक बार चम्मच से फिर से चलाएंगे और इसे इस बर्तन में यानी कढ़ाई में डाल देंगे। थोड़ा सा पानी भी मैंने डाला है और इसे डालने के बाद मैं लगातार इसे अच्छे से चलाते रहूँगी। गैस की फ्लेम को मीडियम रखूँगी और इस तरीके से चलाते रहेंगे। आप कढ़ी को जैसे जैसे पकाएंगे कढ़ी अपने आप गाढ़ी होती जाएगी। और ये देखिए जो हमने हल्दी डाली है इसके साथ वो भी पक रही है और आप देख पा रहे होंगे कि जो हमने हल्दी डाली है उसका कितना अच्छा कलर आ रहा है। और ये pyaj ki kadhi लाजवाब बन के तैयार हो गई है। और ये जो कढ़ी है पहले से बहुत ज़्यादा थिक हो गई है और जब आप इसे रखेंगे तो थोड़ी देर बाद और थिक हो जाएगी। गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और कढ़ी को सर्व कर लेंगे। पर इसके बाद हम लगाएंगे इसमें तड़का। तो यहाँ पे हमने तड़का पैन रख दिया है, उसमें डाल दिया है हाफ टी स्पून ऑयल और इसमें डाल दिया है थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा राई। ये देखिए मैंने तड़का पहले भी लगाया था इसलिए मैंने सारी चीज़ें बहुत थोड़ी थोड़ी सी डाली है और थोड़ा सा हींग। ये तड़का कढ़ी में जब ऊपर से लगता है तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे और तड़के को थोड़ा सा अच्छे से पकने देंगे। तो ये देखिए जो हमारा तड़का है बहुत अच्छे से पक चुका है। तो अब मैं क्या करूँगी, गैस की फ्लेम को बंद कर दूँगी और थोड़ा तड़के को ठंडा होने दूँगी। इसके बाद हम डालेंगे Kashmiri Lal mirch का पाउडर। इससे कढ़ी में कलर बहुत अच्छा आएगा और तीखा होने के लिए तो मैंने हरी मिर्च डाली ही है। इसके बाद देखिए ऊपर से हम डाल देते हैं इस तड़के को और बहुत ही अच्छी हींग की खुशबू आ रही है इसमें। और ये हमारी लाजवाब सी कढ़ी बनके तैयार है। आप इसे पराठे से खाएं, चपाती से खाएं या फिर चावल से, हर चीज़ के साथ बिल्कुल परफेक्ट जा, जाती है ये कढ़ी। और मेरी ये कढ़ी की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। यहाँ पे लास्ट में डालेंगे थोड़ी सी हरी धनिया। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक।